तो फ्रेंड्स, आज के इस css क्लास के जरिए हम clip path property की polygon वैल्यू के बारे में समझने वाला है। polygon वैल्यू के जरिए हम किसी भी html एलिमेंट को अलग-अलग शेप में डिस्प्ले करवा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गवाए सीधा चलते हैं अपने पीसी पर। तो फ्रेंड्स, ये हमारा एक html एलिमेंट है जिसके अंदर हमने एक बैकग्राउंड कलर सेट किया है। अब फ्रेंड्स, फॉर एग्जांपल मान लीजिए हमें इस html एलिमेंट को ट्राइंगल शेप में डिस्प्ले करवाना है, ठीक है। तो ट्राइंगल शेप के अंदर कितने कॉर्नर्स आते हैं? तीन कॉर्नर्स आते हैं। तो clip path property की जो polygon वैल्यू है उसके अंदर शेप के जितने कॉर्नर्स है उन कॉर्नर्स की X axis and Y axis की पोजीशन दी जाएगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये हमारा html कोड है जिसके अंदर हमने ये डिव लिया है और इस डिव की हमने ये क्लास दी है और इस क्लास के अंदर हमने ये css कोड लिखा है जिसके अंदर हमने डिव की विड्थ, हाइट और बैकग्राउंड कलर सेट किया है, ठीक है। चलिए अब मैं यहाँ पर clip path property लिखता हूँ और इसके अंदर मैं वैल्यू लिखता हूँ polygon. इस polygon वैल्यू के अंदर हम जो जो कॉर्नर की X axis and Y axis की पोजीशन देंगे वो एंटी क्लॉकवाइज काउंट होगी। फॉर एग्जांपल, सबसे पहली जो X axis and Y axis की पोजीशन दी जाएगी वो सबसे टॉप कॉर्नर के लिए दी जाएगी। सेकंड जो X axis and Y axis की पोजीशन दी जाएगी वो लेफ्ट कॉर्नर के लिए दी जाएगी और सेम इसी तरह एंटी क्लॉकवाइज ये जो कॉर्नर है वो काउंट होते जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं टॉप कॉर्नर की जो एक्स एक्सिस की पोजीशन है वो मैं 130 पिक्सल की पोजीशन देता हूं और वाई एक्सिस की जो पोजीशन है वो मैं दे देता हूं 50 पिक्सल, ठीक है। फिर कॉमा किया, उसके बाद हम सेकंड कॉर्नर की जो एक्स एक्सिस की पोजीशन है वो हम देते हैं 100 पिक्सल और वाई एक्सिस की जो पोजीशन है वो देते हैं हम 250 पिक्सल। फिर कॉमा किया और थर्ड कॉर्नर के लिए हम एक्स एक्सिस की पोजीशन देते हैं फॉर एग्जांपल 200 पिक्सल और जो वाई एक्सिस की पोजीशन है वो हम दे देते हैं 250 पिक्सल, ठीक है। चलिए इसको सेव करते हैं और पेज को रिफ्रेश करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये जो html एलिमेंट है वो कुछ इस तरीके से ट्रायंगल के शेप में डिस्प्ले होने लग गया है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जितने कॉर्नर्स की रिक्वायरमेंट है उतने कॉर्नर्स ऐड कर सकते हैं, उसकी कोई लिमिट नहीं है। फॉर एग्जांपल मैं इस शेप पर एक और कॉर्नर ऐड करना चाहता हूं तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर कॉमा लगाऊंगा और उस कॉर्नर की जो X axis and Y axis है उसकी पोजीशन दूंगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं 300 पिक्सल एक्स एक्सिस की पोजीशन देता हूं और जो वाई एक्सिस की पोजीशन है वो 50 पिक्सल देता हूं, ठीक है। चलिए इसको सेव करते हैं और पेज को रिफ्रेश करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा ये जो html एलिमेंट है वो कुछ इस तरीके के शेप में डिस्प्ले होने लग गया है। तो इस तरीके से आप polygon वैल्यू का यूज करके आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अपने html एलिमेंट को किसी भी शेप में डिस्प्ले करवा सकते हैं। तो I hope आज का हमारा ये जो टॉपिक है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं।